कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए
Doctor Chandresh wave.
को और करें अपने
Basic and advance trading classes का।
सपना साकार। Download the app now.
कैसे है दोस्तों, मैं हूँ चंद्रेश ठाकुर और आप देख रहे हैं हमारी अपनी YouTube channel doctor Chandreshwave. तो आज जो है हम वीकली सीरीज के एनालिसिस का वीडियो लेकर आए हैं और लास्ट वीक में जो हमने बात की बहुत अच्छे से निफ्टी ने और बैंक निफ्टी ने हमें सपोर्ट किया और कहीं ना कहीं हमारी बात जो है सही साबित हुई। हमें लग रहा था जो जो काम होना था और मैंने कहीं ना कहीं मुझे लगा था कि शुरुआत के दो तीन दिन में गिरावट रहेगी, उसके बाद में जो है वो रिकवरी का फेज जो है वो मे भी पॉसिबल है कि स्टार्ट हो सकता है और वैसा ही एग्जैक्टली होता हुआ हमें नजर आया दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों ज्यादा वक्त ना लेते हुए हम लोग, मैं जो है आपको सीधा चार्ट के ऊपर लेकर जाना चाहूंगा, पर वहां जाए उससे पहले एक मेरी हमेशा की तरह छोटी सी एक आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारी वीडियो को आप लाइक कीजिए, हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन आइकन है उसको ऑन कर दीजिए ताकि फ्रीक्वेंटली नई नई वीडियो की नई नई जो अपडेट है वो आपको मिलती रहे दोस्तों। ठीक है, तो चलते हैं सीधा हम लोग चार्ट के ऊपर और वहां पर हम लोग डिस्कस करेंगे अ, अभी के वक्त में जो छोटे स्टॉक थे और जो कुछ हिसाब से करेक्शन में स्टार्ट हुए हैं, अभी अभी ओवर एक्सपांड होने के बाद उन चार्ट की जो है करेक्शन स्टार्ट हुई है, तो उसके अंदर हमें क्या करना चाहिए और वहां पर हमें एग्जैक्टली अपना कैसा नजरिया रखना चाहिए दोस्तों। तो देखिए यहां पर बढ़ने वाले स्टॉक को जो होते हैं उनके टॉप को पकड़ना असंभव है। आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, हम सब जानते हैं। फरवरी मंथ में जो उठापटक हुई है और उसकी हम बात करिए, एसजेवीएन का एक चार्ट है उसकी हम बात करें तो 170 का इसका टॉप है और 100 रुपए का बॉटम है। तो दोस्तों जो वॉलेटिलिटी का रेशियो है वो देखिए कितना रहा है अभी इसी महीने की अगर मैं बात करूं, ये 18 दिनों के अंदर ही, तो कहीं ना कहीं जो है वॉलेटिलिटी बहुत हाई है। तो यहां पर आपको खुद अपने आप से एक लेवल निकालना पड़ेगा, डिसाइड करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्त देखिए ओवरऑल इसका व्यू क्या है कि जो स्टॉक है वो बुलिश मोमेंटम में था, तो यहां पर कहीं पर भी उसने जो है एक प्रकार से सपोर्ट क्रिएट नहीं किए हैं। ठीक है, तो आप एक काम कर सकते हैं कि डेली टाइम फ्रेम जो है, डेली टाइम फ्रेम है उसके लोअर पॉइंट को आप पकड़ के चलिए। यहां पर अभी two to four trend line अगर मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं 81 रुपीस के आसपास का जो जोन है उसको आप स्टॉप लॉस मानकर इसको राइड कीजिएगा। ठीक है, आने वाले वक्त में अगर ये कटता है तो आपको बहुत एक सावधानी पूर्वक जो है डिसीजन लेना पड़ेगा, अपनी प्रॉफिट बुकिंग बोले या जो अपना स्टॉक में स्टॉप लॉस बोले वो आपको करना पड़ेगा। उसकी वजह है दोस्तों, क्योंकि अगर इसकी साइकिल अगर कहीं ना कहीं घूमी तो आठ महीने से लेकर दस महीने तक ये स्टॉक है जो है ऊपर की साइड में आप कितनी भी कोशिश करेंगे नहीं निकलेगा। ठीक है, तो इस बात को हम ध्यान रखेंगे। छोटे मजोले स्टॉक में जो है सारे के सारे स्टॉक में एक लेवल आप डिसाइड कर लीजिए, एक जोन आप डिसाइड कर लीजिए, क्योंकि एस जे वी एन में thirty two thirty three rupees के आसपास से डिस्कस जो है कर रहा हूं और वहां से दोस्तों देखिए तो बहुत बहुत ज्यादा ये बड़ा है, बहुत ज्यादा ऊपर निकला है और मैंने इसको जो है हर लेवल पे बाइंग करने की मैंने सलाह दी थी आपको और मैं बोल रहा था कि इसको आप जो है खरीदिए खरीदिए, बट अब जो यहाँ पर कंक्लूजन निकल के लास्ट में कहीं ना कहीं आ रहा है वो ये है कि ये जो है डेली टाइम फ्रेम की अगर फिफ्थ वेव यहाँ पर कंप्लीट कर लेता है उसके बाद में भी ये करेक्शन में आ सकता है। और अगर यहाँ से ये ऊपर निकल जाता है, अगर यहाँ से ऊपर निकल जाता है तो ये जो है क्लियर कट आपका स्टॉप लॉस बैठेगा 161 वाला। ठीक है, 161 बोल लीजिए या 169, 170 बोल लीजिए, ये जो है स्टॉप लॉस आपको सिस्टम के ऊपर रखना है। एस जे वी एन में बोल लीजिए, एन एच पी सी में भी सेम ऐसा ही है कुछ, दोनों चार्ट जो है एक ही तरह से है। और अभी भी हमारा सिस्टम बोल रहा है कि ये फिफ्थ वे बना करने के लिए ऊपर की साइड में जा सकता है, तो अगर निकलता है उसके बाद में हमारा स्टॉप लॉस यहां पर कहीं पर बनेगा अगर ऊपर चला जाता है। अदरवाइज नीचे की साइड में जो है इसके अंदर भी, इसके अंदर भी दोस्तों कहीं ना कहीं एक ट्रेंड लाइन आप ड्रॉ करके रखिए, two to four trend line अगर मैं डालना चाहूं तो इस तरीके का ट्रेंड लाइन है। ये आपका स्टॉप लॉस जो है आने वाले वक्त में सिस्टम के ऊपर बैठना चाहिए। ठीक है, S J V N, N H P C ये दोनों स्टॉक को मैंने बहुत बार डिस्कस किया है, बहुत बार मैंने बात किया है और हमने बहुत इसके ऊपर जो है मंत्रणाएं, विचार, बातचीत की है। ऐसा एक ट्रेंड लाइन आप डाल लीजिए ताकि आपको जो है आने वाले वक्त में बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, अभी दोस्तों हम जो है निफ्टी से शुरुआत करेंगे बात करना, निफ्टी से हम डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे और वहां से हम चल चलते हुए जाएंगे, बैंक निफ्टी देख लेंगे, क्रूड ऑयल देख लेंगे, यूएस के मार्केट को भी हम जो है डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, तो हमारा लास्ट वीक में बात हुआ था, डेली टाइम फ्रेम है और फ्लैट करेक्शन है, ये ए बी सी बनाएगा और ये कहीं पर भी जो है flat correction C wave failure होकर ऊपर की साइड में निकल जाएगा। ठीक है, तो यहां पर तो देखिए एग्जैक्ट अभी ऊपर के जोन में है, अभी ये बी पॉइंट का ब्रेकआउट नहीं मिला है हमें और zero to B trend line का भी ब्रेकआउट अगर डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से बोलो तो नहीं मिला है। बट दोस्तों छोटी टाइम फ्रेम जो है, छोटी टाइम फ्रेम में हमें जल्दी पता चलेगा। निफ्टी के अंदर छोटी टाइम फ्रेम में कहीं ना कहीं देखिए तो हमें जो है पैटर्न कंफर्म होते हुए दिखे हैं कुछ, और यहां पर जो है अगर मैं यहाँ से ये छोटी टाइम फ्रेम की अगर मैं बात करूँ तो इसका पैटर्न कंफर्म और उसको रीटेस्ट भी उसने कर लिया है 21,800 के आसपास। तो मे भी पॉसिबल है दोस्तों कि मार्केट जो है यहाँ से घूम गया है ऊपर की साइड में, ठीक है। ये जो सिस्टमेटिक इलियट वेव दिखा रहा है उसको हम हटाते हैं और यहाँ से हम इसको देख पाएंगे कि दोस्तों यहाँ से जो छोटे टाइम फ्रेम के अंदर ये सी वेव के अंदर जो एबीसी क्रिएट हुआ था उसका टाइम फ्रेम का ब्रेकआउट आया है। तो ये जो है मार्केट ऊपर की साइड में आने वाले वक्त में हो सकता है तेईस हजार चौबीस हजार तक के जोन में ऊपर जा सकता है। एक ही काम करना है, लॉन्ग पोजीशन बिल्डअप कीजिए, शॉर्ट पोजीशन जहां पर भी डीप मिलता है खरीदी कीजिए। स्टॉप लॉस अपनी सिस्टम के अंदर बाईस हजार या उससे अगर छोटा इक्कीस नौ सौ के आसपास का स्टॉप लॉस डाल दीजिए, ठीक है। ये जोन को आप जो है इक्कीस नौ सौ तीस का स्टॉप लॉस डालकर इसके अंदर निफ्टी में लॉन्ग कीजिए। आने वाले वक्त में दोस्तों निफ्टी अभी नई ऊंचाइयों को छूने वाला है। फर्क इतना, आ, इतना रहेगा खाली कि हो सकता है कि जो स्टॉक जो है ओवर स्ट्रेच है, जिनके चार्ट जो है ज्यादा बढ़ चुके हैं, तीन गुना चार गुना, वो थोड़े ब्रेक लगाएंगे, साइडवेज कंसोलिडेशन करेंगे और जो स्टॉक लार्ज कैप जो नहीं चले थे वो अभी चलना स्टार्ट होंगे। और आने वाले वक्त में निफ्टी के अंदर दोस्तों आईटी सेक्टर जो है वो लीड करेगा मार्केट को, वो हम जो है आने वाले वक्त में होता हुआ देखेंगे, ठीक है। निफ्टी का बात हो गया, लॉन्ग करना है, स्टॉप लॉस आप डाल लीजिए 921 900 के आसपास का। यहां से 100 पॉइंट का स्टॉप लॉस है, 135 पॉइंट का स्टॉप लॉस है। बट अगर यहां से ऊपर चल गया दोस्तों तो 1000 से 2000 पॉइंट की तेजी जो है निफ्टी के अंदर आती हुई हमें देखने को मिल सकती है, ठीक है। अगर आप छोटे टाइम फ्रेम में खेलते हैं, 15 मिनट में देखते हैं या उससे भी छोटे टाइम फ्रेम में देखते हैं, तो यहां पर आप जो है ट्राई कीजिए कहीं ना कहीं कि ये जो जोन क्रिएट हुआ है इसको आप स्टॉप लॉस डालिए इंट्राडे के लिए, और ये, ये जोन के स्टॉप लॉस को आप जो है कहीं ना कहीं ट्राई कीजिए कि यहां पर जो ये जोन का स्टॉप लॉस है, मान लीजिए यहां तक हम देख लेते हैं बाईस हजार तक का, ठीक है। बाईस हजार के जोन को स्टॉप लॉस आप जो है डाल के ऊपर की साइड में इसमें लॉन्ग ही बिल्डअप कीजिए, क्योंकि ये जो है ऊपर निकलेगा छोटे टाइम फ्रेम में इंट्राडे के लिए भी, तो भी ये जो है बाईस हजार एक सौ पचास, बाईस हजार दो सौ के जोन में कहीं ना कहीं जाने की कोशिश करेगा, कहीं ना कहीं अपना काम जो है खत्म करने की कोशिश करेगा निफ्टी। बैंक निफ्टी में same as a banknifty में पैटर्न कंफर्म हुआ है दोस्तों, और जो बात हमारी हो रही थी कि पैटर्न कंफर्म अगर बैंक निफ्टी कर लेता है तो 15 तारीख के आसपास उसने जो है पैटर्न कंफर्म किया और उससे छोटे वाले टाइम फ्रेम का पैटर्न कंफर्म उसने जो किया है।
आ, उसकी मैं बात करूँ पंद्रह तारीख, और बड़ी टाइम फ्रेम का पैटर्न कंफर्म जो है वो भी कहीं ना कहीं हमें पंद्रह तारीख के आसपास ही होता हुआ दिखा है। तो ये जो है बहुत अच्छी बात है बैंकिंग सेक्टर के लिए। मे भी पॉसिबल है कि यहाँ से बैंक जो है वो लीड करना चालू करे निफ्टी को, ठीक है। As compare as to Nifty, bank Nifty जो है वो ज्यादा आउट परफॉर्म करता हुआ दिख सकता है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर पैटर्न कंफर्म हुआ है। देखिए मैं कुछ वक्त पहले बात कर रहा था कि बैंक निफ्टी जो है वो थोड़ा अंडर परफॉर्म करेगा, बट यहाँ पर पैटर्न कंफर्म किया, उसने प्रूव किया अपने आप को, साबित किया है अपने आप को। तो हमें इस बात को ध्यान में रखना चाहिए कि इसने अगर साबित किया है तो हमें उसकी बात जो है माननी पड़ेगी दोस्तों। अगर उसने साबित किया है कि वो जो है लीड लेने के लिए तैयार है यहाँ से, तो आईटी एंड बैंक्स में भी पॉसिबल है, जो अच्छे बैंक है जिनके रिजल्ट अच्छे हैं वो बैंक जो है यहाँ से लीड करेंगे, ठीक है। देखेंगे आने वाले वक्त में। एचडीएफसी की मैं बात कर रहा हूं, एचडीएफसी बैंक दोस्तों इसमें थोड़ी सी दिक्कत है और मैं अभी से बताऊं इसकी बड़ी टाइम फ्रेम की साइकिलें जो है वो घूमी है, बड़ी टाइम फ्रेम की साइकिल घूमी है, तो हो सकता है sideways to negative perform करता हुआ दिखे हमें कुछ वक्त के लिए, और अपने आप को जो है एक दायरे में सीमित करके रख दे 1300 से ऊपर की साइड में 1700 के बीच में 300-400, तो जो भी इन्वेस्टर लोग हैं उनके पैसे एचडीएफसी बैंक में आने वाले वक्त में नहीं बनेंगे, ठीक है। बहुत बड़ी बात है मगर फिर भी मैं बोल रहा हूं दोस्तों। उसके बाद में हम देख लेते हैं ये स्मॉल कैप, सॉरी यहाँ पर एक बात, मिड कैप का ये चार्ट है, तो मिड कैप का चार्ट मंथली टाइम फ्रेम में ओवर स्ट्रेच है और डेली टाइम फ्रेम में इसको हम देख लेते हैं एक बार, और इसके अंदर अपना जो है वेव थियरी को भी जो है इंट्रोड्यूस करते हैं। तो वेव थियरी के अंदर दोस्तों यहाँ पर देखिए, अगर ये पैटर्न जो है two to four trend line को ब्रेक करके कंफर्म करता है तो हो सकता है आठ महीने से लेकर बारह महीने तक जो है ये ना चले। ये two to four trend line में यहाँ पर ड्रॉ कर रहा हूं, ये मैं को कुछ टाइम के लिए हटा रहा हूं ताकि हम लोग इसको देख पाए। अगर दोस्तों मिड कैप जो है वो कहीं ना कहीं ये जोन को ब्रेक करेगा, ये जो है ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेगा, तो हो सकता है आठ महीने से लेकर बारह महीने तक मिड कैप के स्टॉक जो है वो थोड़ा सा लेस परफॉर्म करेंगे या थोड़ा सा धीमा चलेंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पर मिड कैप का लिए मैंने आपको बता दिया, मिड कैप में ऐसा कुछ हो सकता है। अगर यहाँ से नीचे आता है, छोटी टाइम फ्रेम की एक ट्रेंड लाइन मुझे दिख रही है और वो जो है कहीं ना कहीं यहाँ पर इस तरह के का जो है एग्जैक्टली एक ट्रेंड लाइन दिख रही है, तो ये ट्रेंड लाइन भी अगर ब्रेक होती है तो भी हमें जो है दोस्तों ध्यान में रखना है, अपने आप को थोड़ा सा तैयार रखना है इस चीज के लिए कि ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है तो हमें ट्राई करना है कहीं ना कहीं कि इसमें से हमें जो है मिड कैप जो स्टॉक है और जो चले हुए है खास करके मिड कैप में, उनमें से कहीं ना कहीं एग्जिट होना है। स्मॉल कैप के चार्ट को हम देख ले तो यहाँ पर भी देखिए two to four trend line में हर जगह पर बात कराऊं, क्योंकि न्यू वेव थियरी के हिसाब से two to four trend line जो है वो पैटर्न कंफर्मेशन के लिए जाना जाता है। और जब भी two to four trend line break होती है तब एक नेगेटिव साइकिल की जो है शुरुआत होती है। ठीक है, ये वन टू थ्री का अगर बोलो तो उसके लिए भी जो है इसने टारगेट को अचीव किया। तो यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन है, हमें मिली है और इसको हम रिस्पेक्ट करेंगे, बाकायदा रिस्पेक्ट करेंगे और इसको अगर ब्रेक होता है तो नेगेटिव साइकिल हम जो है इसकी साल चालू हो चुके ऐसा मानेंगे। यहाँ पर छोटे टाइम फ्रेम की भी एक जो है ट्रेंड लाइन सेम इसमें भी दिखाई दे रही है, तो इसको भी हम जो है रिस्पेक्ट देकर चलेंगे। ठीक है, किसी भी चीज को हम जो है अंडर एस्टिमेट नहीं करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी अपने पास बहुत सारा प्रॉफिट है, उसको हमें बुक भी करना है, वक्त वक्त पे उसको बुक करना है और बुक करने के बाद उस प्रॉफिट को जो है खर्च करके इंजॉय भी करना है। ठीक है, तो मैंने चार इंडेक्स के बारे में बात की, निफ्टी, banknifty, small cap, mid cap और उसके साथ ही साथ में दो स्टॉक के बारे में भी बात की। उसके साथ में अभी हम जो गोल्ड के ऊपर चले जाते हैं। गोल्ड का चार्ट देखिए, अच्छा खासा जो है एक दो तीन चार पांच, मैंने ऐसा कुछ आपको गिन के बताया था पहले भी। ठीक है, तो ये लीडिंग ट्रायंगल है, मे बी लीडिंग ट्रायंगल इसको बोलते हैं। अ, अभी मैं अपने आपको A B C D E ऐसा टाइप का करेक्शन इसने जो किया है और मैं आपको बोल रहा था कि ई बनने के बाद ये जो है हो सकता है ऊपर की साइड में निकले, वापस से ये जो है ट्रायंगल के अंदर एंटर होता हुआ हमें नजर आ रहा है, तो इसको हम ध्यान रखेंगे। ट्रायंगल की ऊपर की साइड का ब्रेकआउट इसको हम जरा भी हल्के में नहीं लेंगे। ठीक है, ये गोल्ड का चार्ट है, अगर यहां पर इसने ब्रेकआउट दे दिया 62,700 के आसपास के जोन को ये ब्रेक करके निकला तो गोल्ड जो है 64,000 और उससे भी ऊपर कई, अ, 70,000 तक जाने के लिए तैयार हो जाएगा। ठीक है, गोल्ड की बात हो गई। उसके बाद में मैं दोस्तों, अ, एबी कैपिटल को तो बाद में हम देखेंगे ही, अ, और इंडेक्स हमें देखने थे, क्रूड को देखना था, क्रूड को भी देख लेते हैं। ठीक है, तो पहले मैं डाउ जोन्स की बात कर लेता हूं। डाउ जोन्स देखिए, डाउ जोन्स को हमने पकड़ा कहां पर है, हमने जाना कब कि डाउ जोन्स जो है वो निकल रहा है और अच्छी खासी तैयारी के साथ वो निकल रहा है। ठीक है, तो यहां पर देखिए, यहां पर हमने पकड़ा था डाउ जोन्स को और यहां पर जो ट्रेंड लाइन हमारे लिए डेवलप हुई थी इसकी ब्रेकआउट के आसपास तो हम कंफर्म हो गए थे। ठीक है, तो यहां पर हमने जो 2022 का ये करेक्शन था उसको हमने यहां के आसपास, मैंने 32,000 के आसपास बोला था कि ये जो है 46, 47,000 के आसपास जाने के लिए निकला है और अभी भी ये चलेगा। अभी बहुत सारा काम डाउ जोन्स के अंदर बाकी है, यूएस मार्केट अभी ऊपर की साइड में ही वन साइड चलने वाला है। ठीक है, यहां पर पैटर्न कंफर्म हुआ था और उसके साथ में हम लोग जो है इसके अंदर, अ, बुलिश हो गए थे, हॉकिश हो गए थे। ठीक है, तो ये हो गया डाउ जोन्स का बात। अभी क्रूड को देख लेते हैं। क्रूड देखिए, मैंने लास्ट वीक में बोला कि ये स्टॉप लॉस है और ये स्टॉप लॉस को डाल के क्रूड को लॉन्ग करना है, इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई शक नहीं है मुझे। यहाँ से ये क्रूड जो ऊपर की साइड में चल गया तो दोस्तों आने वाले वक्त में ये जो है 9000 से 10000 तक जा सकता है। पता नहीं क्यों, फंडामेंटल इसके क्या है, क्या इसमें डेवलप हो रहा है न्यूज मुझे नहीं पता, बट यहाँ पर जो कामकाज हो रहा है वो एक बखूबी तरीके से मैं बता सकता हूं कि क्या कामकाज है और ये किस तरह के की तैयारी क्रूड जो है यहां पर कर रहा है, ठीक है। तो ये स्टॉप लॉस आप डाल लीजिए सिस्टम के अंदर, 5700 के आसपास का स्टॉप लॉस है, उसको डाल के इसमें लॉन्ग कर दीजिए, ठीक है। आराम से बैठिए। First target six thousand, seven thousand six hundred and twenty four के आसपास का रहेगा। सेकंड टारगेट जो अपना है 9479 के आसपास का रहेगा। क्रूड की भी बात हो गई, गोल्ड उसके बाद में और कुछ हमें देखना है इंडेक्स के अंदर तो उसको देख लेते हैं, उसके बाद में हम स्टॉक स्पेसिफिक चले जाएंगे। ठीक है, तो रिलायंस की बात कर लेते हैं। अभी रिलायंस देखिए बत्तीस सौ तैंतीस सौ मैंने पहले बोला था, बाईस सौ के आसपास था तब मैंने बोला था। मैं हमेशा ऐसा ही टारगेट देता हूं, ऐसी ही बातें करता हूं। अगर आपको यकीन है, अगर आपको विश्वास है तो पैसा जरूर आपने बनाया होगा रिलायंस के अंदर, ठीक है। यहां पर मैंने बोला था इस जोन में, और मैं हंड्रेड परसेंट श्योर था कि ये बत्तीस सौ रुपए के लिए जाने के लिए निकला है और अभी भी ये जाएगा, ठीक है। कैसे जाएगा अगर मैं इसके पैटर्न बता दूं तो यहां पर एक दो तीन फिर चार और पांच, ठीक है। फाइव की वीकली टाइम फ्रेम की फिफ्थ नंबर की वेव की पांच वेव डेवलप करेगा और बत्तीस सौ तैंतीस सौ के आसपास ये जो है रिलायंस जाएगा। उसके बाद में मे भी हो सकता है थोड़ा सा छोटा मोटा प्रॉफिट बुकिंग जो है आए। A B capital, A B capital देखिए यहां पर मैं आ, कुछ वक्त पहले ही बोल रहा था कि अगर मुझे पिक करना पड़े एक स्टॉक तो मैं वो है वो एबी कैपिटल को पिक करूंगा। यहां पर अभी कुछ वक्त पहले ही यार मैं बात कर रहा था, यहां पर भी मैंने बोला और अभी भी मैं बोल रहा हूं, ये अगर ऊपर की साइड में चला गया, एक संभावना है डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से लास्ट एक संभावना है अगर कि ये अगर नीचे भी आया, हो सकता है अगर नीचे भी यहां से आया तो ये जोन के आसपास 155 के नीचे नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये अपना बाइंग जोन है, ना कि स्टॉप लॉस मान के इसको बेचने का जोन है, ठीक है। ये बाइंग जोन है यहां पर AB capital. GE power India limited नब्बे रुपए से बोल रहा हूं, अभी 280 के आसपास है। अभी भी बोल रहा हूं ये स्टॉक जो है बड़ी टाइम फ्रेम से घूमा है और अभी इसके आने वाले चार पांच सात साल जो है वो बहुत बढ़िया बीतने वाले हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया बीतने वाले हैं चार पांच सात साल आप जी पावर इंडिया लिमिटेड के बारे में। अगर स्मॉल कैप भी गिरेगा, मिड कैप भी गिरेगा, इवन मैं बात करता हूँ निफ्टी भी गिरेगा फिर भी ये ऊपर चलेगा, क्योंकि उसकी जो डेवलपमेंट है, जो प्राइस का स्ट्रक्चर जो डेवलप हुआ है, जिस हिसाब से वॉल्यूम आया है, वही हमें दिखा रहा है कि इसको जो है नीचे जाने में कोई जो है वो नहीं है। फंडामेंटल बहुत खराब थे, अभी धीरे धीरे इंप्रूव होना चालू हुए हैं। ऑर्डर बुक है वो भी धीरे धीरे डेवलप होना चालू हुई है, ठीक है। वो सारी सेकंड लाइन बात है, उसका अगर मैं स्टोरी बताऊं तो वो भी मैंने एक सेपरेट वीडियो उसके ऊपर बनाया है, आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है। इसमें मैं स्टॉप लॉस आपको नहीं दूंगा, अगर फिर भी ये नीचे चलता है, क्योंकि अपना बाइंग बहुत नीचे के जोन से है, इसके अंदर भी दो गुना तीन गुना पैसा बना है, तो रखते हैं अभी, इसको राइड करते हैं, ठीक है। ऐसे अच्छे पोटेंशियल रखने वाले स्टॉक को इतना जल्दी बेचा नहीं करते हैं। जोमेटो, जोमेटो को तो देखिए ये वन साइड चल रहा है और इसमें हम कुछ जो है, मैंने जैसा कि आपको बोला था, अभी ये यहाँ पर खाली ब्रेकआउट देगा, रिटेस्ट लेगा और अभी भी इसका जो है पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। जहां तक जाता है जाने दीजिए, एक बार ऊपर निकल गया उसके बाद में हमारा स्टॉप लॉस जो है यहाँ पर टेलिंग स्टॉप लॉस अभी के लिए 153 के आसपास का बैठेगा, ठीक है। यहाँ से थोड़ा ऊपर चलने के बाद हम स्टॉप लॉस रखेंगे, ना कि यहीं पर रख दे। थोड़ा चला जाए उसके बाद में इसको हम स्टॉप लॉस मानकर इसको जो है टेल करेंगे आने वाले कुछ सालों तक। एमआरपीएल, एमआरपीएल में देखिए ये अप्रॉक्स अप्रॉक्स मैंने रिकमेंड किया था सत्तर, सेवेंटी वन, सेवेंटी टू रुपीज़ के आसपास मैंने इसको रिकमेंड किया था कुछ वक्त पहले, बट बढ़ा बहुत है, एक ब्रेक लगना आवश्यक है और इस तरह से अगर ये चला गया ऊपर तो आने वाले वक्त में बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। जो लोग भी नए इसके अंदर एंटर हो गए उनके लिए बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। तो ये अगर मैं चाहूंगा ये थोड़ा सा रुक जाए, छोटा मोटा करेक्शन करके रुक जाए तो बहुत अच्छा है, स्टॉक के लिए भी और अपने लिए भी, ठीक है। एमआरपीएल को छोड़ते हैं अभी, आगे टाटा मोटर्स को देख लेते हैं। टाटा मोटर्स में 1000 का टारगेट दोस्तों मेरा था, 126 के आसपास था, अ, 126 यहां पर था दोस्तों 2020 में, और ये गाड़ी भागने वाली है ऐसा मैंने एक वीडियो भी बनाया था। अगर मैं आपको वीडियो दिखा पाऊं तो थोड़ा मजा आएगा, ठीक है। तो आपको भी पता चलेगा कि किस तरह के जो है, मैंने पहले भी ये वीडियो डाल रखे हैं दोस्तों, ठीक है। मैं, मैं भी शुरुआत के वक्त में ही मैंने इसके ऊपर वीडियो बना दिया था कि ये गाड़ी जो है वो भागने वाली है। अगर मुझे मिल जाए तो हम उसको जो है एक बार डिस्कस कर लेंगे और आपको भी मज़ा आएगा। तो तकरीबन अभी मुझे बहुत पीछे जाना पड़ेगा आपके लिए, ठीक है। ये स्टॉक जो है आपको करोड़पति बना सकते हैं। इसके अंदर मैंने एमआरपीएल को अच्छे से एक्सप्लेन किया था, फार्मा सेक्टर को मैंने एक्सप्लेन किया था, उसके अलावा मल्टी बैगर स्टॉक कैसे पिक होते हैं वो मैंने आपको समझाया था। टाटा मोटर्स 50% आपको मिल सकता है। देखिए दोस्तों आई होप कि आप इस चीज को जो है समझ पा रहे होंगे। और ये बात जो है मैंने उस वक्त भी बोली थी जबकि ये स्टॉक था जो बहुत बहुत नीचे के जोन में था। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, उस स्टॉक की कीमतें जो थी उस वक्त पे मैं इसको करेक्ट कर पाऊँ फोर फोर्टी वन के आसपास थी, ठीक है, एक साल में। और ये मैंने वीडियो डाला था, ये वीडियो का डेट अगर मुझे मिले तो आपको मैं बता दूं मैंने कब ये वीडियो को पोस्ट किया था, ठीक है। तो ओवरऑल कहने का मतलब ये है दोस्तों, 13 फरवरी 2023 को मैंने बोला था कि एक साल में आपको 50% देगा, ठीक है। और आज 18 फरवरी 2024 है और आई होप कि मेरा टारगेट जो है वो हिट हुआ है, ठीक है। तो कहने की बात यह है कि टाटा मोटर्स जो है अभी भी पोटेंशियल है इसके अंदर, ऐसा कुछ नहीं है, बट अभी जो है आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है वो फेवरेबल नहीं बैठेगा। मैं आपको क्लियरली बता दूं, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है वो फेवरेबल नहीं बैठेगा। और ये गाड़ी जो है निकल चुकी है, ये गाड़ी ऑलरेडी निकल चुकी है और चालू गाड़ी में चढ़ेंगे तो फिर गिरने की संभावनाएं बढ़ जाएगी। टेक महिंद्रा अभी भी सस्ता है, मैं बता रहा हूं दोस्तों आपको, ठीक है। वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से अगर मैं बताऊं ना तो इसका स्टॉप लॉस आपके लिए एक हजार ग्यारह सौ के आसपास का है, बट उसका टारगेट जो है मिनिमम 2000 के आसपास का है टेक महिंद्रा में। टेक महिंद्रा, विप्रो, ये ऐसे स्टॉक है जो आने वाले 2 साल तक आपको नहीं बेचने चाहिए। ल्यूपिन 680, 690 रुपए पे दोस्तों मैं बहुत बहुत रिकमेंड किया है मैंने यहां पर इसको नीचे नीचे के जोन में, ठीक है। मुझे दिख रहा था ये स्टोरी इसका, मुझे दिख रहा था इसका जो है फंडामेंटल। विप्रो, विप्रो में तो क्या बात करें दोस्तों, देखिए, और लास्ट वीक में जो काम हुआ है, 2 साल में सबसे अच्छा वीक इसका जो गुजरा है वो लास्ट वीक था। यहां पर इसका ब्रेकआउट भी मिला है और अभी ये चलेगा, बहुत बहुत काम बाकी है इसका, ठीक है, कोई जल्दबाजी नहीं है इसके अंदर हमें निकलने की। महिंद्रा लाइफ स्पेस 570 पे मैंने इसको बेच दिया था, मैं क्लियरली आपको बताऊं, मैंने 570 पे महिंद्रा लाइफ स्पेस को बेचा था और उसके बाद में ये स्टॉक दोस्तों देखिए कितना वक्त बीता है। यहां पर मैंने कहीं पर बेचा था 2023 अगस्त के आसपास और उसके बाद में कितना वक्त बीता, बट ये स्टॉक जो है ऊपर चलने का नाम ही नहीं ले रहा, उस रेंज को इतना ज्यादा अच्छे से ब्रेक ही नहीं कर रहा है। तो ये जो है धीमापन है वो कहीं ना कहीं हमें देखने को मिलता है और ऐसा अक्सर होता है, इसलिए मैंने बोला था टाटा स्टील, टाटा स्टील मेरा 175 का टारगेट है अभी भी इसके अंदर, धीरे धीरे चलेगा, कोई बात नहीं, चलने दीजिए। अगर स्टील सेक्टर पसंद है आपको तो आपके लिए मैं और एक अच्छा स्टील मैं बताता हूं, SAIL, steel authority of India.
देखिए ये मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट है और यहाँ से ये इसकी साइकिल घूम रही है दोस्तों, ठीक है। ये इसकी काली अंधेरी रात और यहाँ से इसका दिन शुरू होने की शुरुआत में भी कहीं ना कहीं हो चुकी है, ठीक है। यहाँ पर ये पैटर्न कंफर्मेशन किया है इसने, तो पैटर्न कंफर्मेशन अगर नियो वेव के हिसाब से इसने किया है, आगे भी 15-20 सालों का वक्त इसने लिया है, 14-15 सालों का, अगर ये चला गया दोस्तों तो ऊपर हो सकता है तीन सौ रुपये तक के टारगेट बहुत ही जल्द इसमें आते हुए नजर आ सकते हैं, ठीक है। टाटा स्टील सेल दोनों का बात किया। कॉलपाल मैंने 1400-1300 रुपए के आसपास रिकमेंड किया था और उस वक्त पे मैंने टारगेट 2800 डाला था और अभी भी ये जो है ऊपर की साइड में जा रहा है, ठीक है। वो मैंने क्यों बोला था, जो मेरे स्टूडेंट है वो समझ गए होंगे कि यहां पर जो है ये देखिए, यहां पर मैंने बोला था कि इसको बाय कीजिए, स्टॉप लॉस आपका ये वाला बैठेगा 1300 के आसपास का, और ये जो अगर ऊपर चला गया तो हो सकता है आपको ऊपर की साइड में ये डबल तो मिनिमम होगा, ठीक है। उसके बाद में जुबिलेंट फूड, जुबिलेंट फूड देखिए यहां पर आप जुबिलेंट फूड को नहीं खरीद रहे हैं तो ये आप वही जो है गलती कर रहे हैं जो गलती आपने हर बार यहां पर इसमें की थी या फिर आपने विप्रो में की थी। जुबिलेंट फूड अगर आप चाहते हैं आने वाले वक्त में पैसा बनाना, थोड़ा पैसा इसमें डालिए, देखेंगे इसमें स्टॉप लॉस बहुत छोटा है, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो छोटा है, धीमे चलेगा, वी शेप में नहीं चलेगा, मतलब धीमे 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 करके चलेगा और अच्छा प्रॉफिट आपको देगा, ठीक है। तो इसकी भी बात हो गई। पीएनबी कुछ वक्त पहले 54 55 के आसपास मैं रिकमेंड करता था, मेरे पास सिस्टम में जो था उसका कंफर्मेशन आ रहा था यहां पर ये जोन में, और आज देखिए 130 140 पे चला गया है। अभी थोड़ा ओवर हीटेड है तो ठंडा होने देंगे, उसके बाद में इसमें एंटर होंगे। अशोक लेलन, अशोक लेलन देखिए इसके अंदर एक्चुअली में अगर मैं बात करूं तो यहां पर कहीं पर 120 130 के आसपास मुझे लग रहा था कि थोड़ा सा पैसा इसमें डालना चाहिए, क्योंकि इसमें जो है मंथली टाइम फ्रेम में कहीं ना कहीं जो है ये इसका पैटर्न मुझे लग रहा था कि हो सकता है कि ये जिस तरह से चल रहा है तो यहां से ये इसने ज्यादा वक्त नहीं बिताया है। तो एक बार के लिए अगर डीप मार जाता है तो उसके लिए इसका स्पीड जो है वो थोड़ा कम रहेगा अशोक लेलैंड में, इसलिए मैंने उसको अवॉइड करने की थोड़ी सी जो है वो बोली थी आपको। अभी भी 173 174 के आसपास है। अगर ऊपर चलता है, एक काम कीजिएगा, ये वाले पॉइंट को स्टॉप लॉस मान के पैसे लगाए हैं आपने तो इसको आप स्टॉप लॉस की तरह मानकर चलिएगा, ठीक है, 164 के आसपास का। उसके बाद में महिंद्रा एंड महिंद्रा, महिंद्रा एंड महिंद्रा मैंने यहां पर बोला था 700-800 रुपए के आसपास, और वीकली टाइम फ्रेम में जो हमको उसने परेशान किया था वो यहां पर किया था, यहां पर किया था, ठीक है। यहां से निकला था, यहां पे हमें लगा ब्रेकआउट आया, फिर वापस से नीचे आ गया और फिर वन साइड चला गया ऊपर, ठीक है। तो आप देख सकते हैं वो अगर मेरे वीडियो पुराने वीडियो में अगर मैंने बात किया होगा तो उसके अंदर आरवीएनएल तो रेलवे सेक्टर पूरा बजिंग है, डीप मिलता है तो खरीदना है। बीईएल बीएल भी अच्छा सेक्टर है बट थोड़ा ठंडा होने दीजिए, ओवर हीटेड चीजों में हम हाथ नहीं डालेंगे, ठीक है। बेसब्रा बन के हम एंट्री नहीं लेंगे किसी भी स्टॉक के अंदर। औरोबिंदो फार्मा, फार्मा सेक्टर पूरा बजिंग है और मंथली टाइम फ्रेम से ये निकल भी रहा है, ठीक है। तो यहां पर इस पॉइंट को स्टॉप लॉस मानकर आप इसको लॉन्ग कीजिएगा अगर ऊपर चलता है तो, और अच्छा प्रॉफिट आपको ये भी जो है दे सकता है। आईसीआईसीआई बैंक छोटे टाइम फ्रेम में चले जाते हैं, देखिए यहां पर अगर नीचे मिलता है तो आपके पास में मौका है एक, अगर 40-50 रुपए का करेक्शन आता है तो ये पॉइंट को स्टॉप लॉस डालकर इसको हम लोग जो है लॉन्ग करेंगे। 950 के आसपास भी हम खरीदेंगे तो 900 रुपये का अपना स्टॉप लॉस होगा और उसके बाद में चालीस, 30 से 40% का ऊपर की साइड में टारगेट हमें बन सकता है। इन्फोसिस आईटी सेक्टर कोई बात ही नहीं करेंगे, खरीदना ही खरीदना इस रेंज में, इस प्राइस पे, ठीक है। तो यहीं पर मैं इस वीडियो को ख़त्म कर रहा हूं और आपसे जाने से पहले मैं फिर से एक छोटी सी आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा आपसे कि आप जो है हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन है उसको ऑन कर दीजिए ताकि फ्रीक्वेंटली आपको नई नई अपडेट मिलती रहे दोस्तों। और अगर आप ये सारी चीज़ों को, ये नॉलेज को सीखना चाहते हैं तो हमारे साथ में एडवांस वन के कोर्स में जुड़िए, वहाँ पर हम लोग आपको जो है सिखाएंगे कि किस तरह से आपको जो है मल्टी बैगर स्टॉक को पकड़ना है और आने वाले 2-3 सालों तक फिर आपको आराम से उसके प्रॉफिट को जो है होल्ड करना है दोस्तों। तो यहीं पर वीडियो को खत्म करता हूँ। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान दोस्तों, वंदे मातरम।